PCS Current News में अभी की खबर है, Rajiv Bahl बने ICMR के महानिदेशक। खबर को देखते हैं। डॉक्टर Rajiv Bahl को तीन वर्ष की अवधि के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी ICMR के महानिदेशक एवं स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। डॉक्टर Rajiv Bahl वर्तमान में जिनेवा में विश्व स्वास्थ्य संगठन के तहत मातृत्व, नवजात शिशु एवं किशोर स्वास्थ्य सह नवजात इकाई प्रमुख के तौर पर कार्यरत हैं। इससे पूर्व डॉक्टर बलराम भार्गव ICMR के महानिदेशक एवं स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के सचिव के रूप में कार्यरत थे, जिनका कार्यकाल जुलाई माह में समाप्त हो गया था। डॉक्टर Rajiv Bahl की बात करें तो वह बाल रोग विशेषज्ञ हैं और उन्होंने सार्वजनिक स्वास्थ्य का भी अध्ययन किया है। वह वर्ष 2003 में विश्व स्वास्थ्य संगठन में शामिल हुए थे। इससे पहले उन्होंने अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स दिल्ली में advance centre for diarrhoeal disease research में एक वरिष्ठ शोधकर्ता के रूप में काम किया था। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी ICMR की बात करें तो यह जैव चिकित्सा के क्षेत्र में अनुसंधान, समन्वय और प्रचार हेतु भारत में सर्वोच्च निकाय है। इसके प्रमुख कार्यों में समाज के लाभ हेतु चिकित्सा अनुसंधान का संचालन करना, समन्वय एवं कार्यान्वयन करना है, उत्पादों, प्रक्रियाओं में चिकित्सा नवाचारों को लागू करना और उन्हें सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रणाली में पेश करना है। इससे भारत सरकार द्वारा स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के माध्यम से वित्त पोषित किया जाता है।